हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Gyan Sagar के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए EVS के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो आइए अपने क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव अपघट्य पदार्थ है? तो ऑप्शन है इसका, पहला है प्लास्टिक, दूसरा है पॉलीथीन, तीसरा है सीसा और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न है, डचगाम राष्ट्रीय उद्यान है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला है हिमाचल प्रदेश में, दूसरा है जम्मू एवं कश्मीर में, तीसरा है तमिलनाडु में, चौथा है सिक्किम में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जम्मू एवं कश्मीर में। नेक्स्ट प्रश्न है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला है किरण बेदी, दूसरा है सुंदरलाल बहुगुणा, तीसरा है मेघा पाटेकर, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा option number B, Sunderlal Bahuguna. Next प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है, प्रोजेक्ट टाइगर कब लागू हुआ? तो इसका पहला ऑप्शन है 2011 में, दूसरा ऑप्शन है 1970 में, तीसरा ऑप्शन है 1973 में और चौथा ऑप्शन है 2007 में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1973 में। नेक्स्ट प्रश्न है, समुद्र का कितना प्रतिशत जल पीने योग्य है? तो फर्स्ट ऑप्शन है सतानवे पॉइंट दो परसेंट, दूसरा ऑप्शन है दो पॉइंट पंद्रह परसेंट, तीसरा ऑप्शन है जीरो पॉइंट पैंसठ परसेंट और चौथा ऑप्शन है जीरो पॉइंट जीरो परसेंट। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जीरो पॉइंट पैंसठ परसेंट समुद्र का जो है जल पीने योग्य है। नेक्स्ट प्रश्न है, बोर्ड फाइव क्या है? पहला ऑप्शन है biochemical oxygen demand in five hours, दूसरा ऑप्शन है biochemical oxygen demand in five days, तीसरा ऑप्शन है biochemical oxygen demand in five months, चौथा ऑप्शन है biochemical oxygen demand in five minutes. तो इसका सही आंसर होगा option number B, biochemical oxygen demand in five days. Next प्रश्न है, हरित गृह प्रभाव के द्वारा पृथ्वी पर कौन सा रेडिएशन होता है? तो इसका पहला ऑप्शन है यूवी रेडिएशन, दूसरा ऑप्शन है गामा रेडिएशन और तीसरा ऑप्शन है किरण रेडिएशन, एक्स किरण रेडिएशन और चौथा ऑप्शन है इंफ्रारेड रेडिएशन। तो इसका सही आंसर होगा option number D, infrared radiation. Next प्रश्न है, लंदन धूम्र पाया जाता है। तो इसके ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है ग्रीष्मकाल में दिन के समय और सेकंड ऑप्शन है ग्रीष्म ग्रीष्मकाल में सुबह के समय, तीसरा ऑप्शन है शीतकाल में दिन के समय और लास्ट है शीतकाल में सुबह के समय। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, शीतकाल में सुबह के समय।
नेक्स्ट प्रश्न है, हवा का एक तीव्र भंवर जो समताप मंडल में बनता है और अंटार्कटिका के ऊपर छाया रहता है, क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला है ध्रुवीय समताप मंडलीय बादल, दूसरा ऑप्शन है ध्रुवीय बवंडर, तीसरा ऑप्शन है ए एवं बी दोनों और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ध्रुवीय बवंडर। नेक्स्ट प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी निम्नलिखित में से किसके कारण हुई? तो फर्स्ट ऑप्शन है मेथेन, दूसरा है फॉस्जीन, तीसरा है मेथिल आइसोसाइनेट और चौथा है मेथिल एमाइन। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number D, option number C, methyl isocyanate. Next प्रश्न है, श्वेत फेफड़ा कैंसर होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है इसका एस्बेस्टस से, दूसरा है पेपर से, तीसरा है टेक्सटाइल से और चौथा ऑप्शन है सिलिका से। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, टेक्सटाइल से। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गैस की गहन संलग्नता हीमोग्लोबिन से होती है? तो इसका पहला ऑप्शन है सीओ, दूसरा है एनओ, तीसरा है ओ टू और चौथा है सी ओ टू। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number A, CO. Next प्रश्न है, इतिहास में पहली परमाणु दुर्घटना हुई तो कब हुई? पहला ऑप्शन है 16 अगस्त 1945 को, दूसरा ऑप्शन है 26 अगस्त 1945 को, तीसरा ऑप्शन है 6 अगस्त 1945 को और चौथा ऑप्शन है 8 अगस्त 1945 को। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 6 अगस्त 1945 को। नेक्स्ट प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने पर्यावरण और वन मंत्रालय को कब यह आदेश दिया कि ताजमहल के क्षेत्र में हरे क्षेत्र विकसित किया जाए? तो इसका पहला ऑप्शन है 2004 में, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे में और तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरासी में और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ चौरानवे में। नेक्स्ट प्रश्न है, शांत घाटी जिसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा प्राप्त है वो स्थित है तो कहाँ पर है? पहला ऑप्शन है जम्मू कश्मीर में, दूसरा ऑप्शन है तमिलनाडु में और तीसरा ऑप्शन है पश्चिम बंगाल में और चौथा ऑप्शन है केरल में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केरल में। नेक्स्ट प्रश्न है, कणिकीय प्रदूषण को समाप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? तो इसका पहला ऑप्शन है ग्रेविटी सेटलिंग चैम्बर, दूसरा ऑप्शन है दूसरा ऑप्शन है साइक्लोन कलेक्टर, तीसरा ऑप्शन है फैब्रिक फिल्टर और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी।
नेक्स्ट प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम नियम 2001 निर्देशित करता है। तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला है पटाखों के कारण ध्वनि प्रदूषण, दूसरा ऑप्शन है लाउड स्पीकर के कारण ध्वनि प्रदूषण और तीसरा ऑप्शन है किसी सभा में तीव्र ध्वनि के स्पीकर का प्रयोग और चौथा ऑप्शन है बी और सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, पौधे और जंतु की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए आईयूसीएन ने निम्नलिखित पुस्तक तैयार की है। तो पहला ऑप्शन है श्वेत डाटा बुक, दूसरा ऑप्शन है रेड डाटा बुक, तीसरा ऑप्शन है नील डाटा बुक, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा option number B, red data book. अगला प्रश्न है, बिश्नोई संप्रदाय स्थापित किया गया था। तो इसका पहला ऑप्शन है बी आर अंबेडकर ने, दूसरा है भंजन लाल ने, तीसरा ऑप्शन है गुरु जम्बेश्वर ने और चौथा ऑप्शन है जोधपुर के राजा ने। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, गुरु जम्बेश्वर ने। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गैस के कारण पत्तियों का सिकुड़ना, पत्तियों का गिरना तथा आकार में छोटे होना पौधों में पाया जाता है? तो पहला ऑप्शन है एसओ टू, दूसरा है सी ओ और तीसरा ऑप्शन है एन ओ टू और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number B, C O. Next प्रश्न है, पानी में पाए जाने वाले रेडियो सक्रिय पदार्थ का अंश कारण बनता है। तो इसका पहला ऑप्शन है कैंसर, दूसरा ऑप्शन है आँख से पानी गिरना, तीसरा ऑप्शन है डीएनए विखंडन, चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में कितने प्रतिशत भूमि पर वन है? तो पहला ऑप्शन है तैंतीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट और दूसरा ऑप्शन है उनतीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट, तीसरा ऑप्शन है बाईस पॉइंट सैंतालीस परसेंट और चौथा ऑप्शन है उन्नीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट। नेक्स्ट प्रश्न है, ग्रीन हाउस प्रभाव सर्वप्रथम पहचाना गया। तो पहला ऑप्शन है जीन बैप्टिस्टे ग्रीनवुड द्वारा, दूसरा ऑप्शन है जीन बैप्टिस्टे फ्यूरियर द्वारा, तीसरा ऑप्शन है जीन बैप्टिस्टे ग्रीन हाउस द्वारा, चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा वो है option number B, Jean Baptiste Fourier द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार है? तो इसका पहला ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, दूसरा है मीथेन और तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा में उपस्थित होता है?
पहला ऑप्शन है एच एन ओ थ्री, दूसरा ऑप्शन है H two S O four और तीसरा है C H three C O O H. तो इसका ऑप्शन नंबर डी है पहला और दूसरा, यानी दोनों। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्तर से नीचे जाने पर ओजोन परत में छिद्र की संज्ञा दी जाती है? तो पहला ऑप्शन है आठ सौ डी यू, दूसरा ऑप्शन है चार सौ डी यू, तीसरा ऑप्शन है दो सौ डी यू और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो सौ डी यू. अगला प्रश्न है, वन्यजीव संरक्षण पर निम्नलिखित में से कौन सा असरकारी संघ या एनजीओ समर्पित है? तो पहला ऑप्शन है W W F for nature Bharat, दूसरा ऑप्शन है भारतीय वन्यजीव बोर्ड और तीसरा ऑप्शन है राष्ट्रीय वन्यजीव वन्यजीवन क्रिया योजना और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number A, W W F for nature Bharat. Next प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सार्वभौमिक मानवाधिकार सुनिश्चित करता है? तो पहला ऑप्शन है अनुच्छेद दस, दूसरा है अनुच्छेद पंद्रह, तीसरा ऑप्शन है अनुच्छेद बीस और चौथा ऑप्शन है अनुच्छेद पच्चीस। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद पंद्रह। नेक्स्ट प्रश्न है, दस प्रतिशत नियम दिया गया। तो पहला ऑप्शन है लिंडेमान द्वारा, दूसरा है गोल्डमैन द्वारा, तीसरा है बेकमैन द्वारा और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, लिंडेमैन द्वारा। लास्ट प्रश्न है, ई आई ए यानी एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट अमेरिका में स्थापित किया गया, तो कब किया गया? तो इसका पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ सड़सठ में, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ उनहत्तर में, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ इकहत्तर में और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ तिहत्तर में। तो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ उनहत्तर में।